नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है गौतम भाटिया के द्वारा। देखो, आपको याद होगा पिछले हफ्ते हमने लेबर लॉ से संबंधित एक आर्टिकल डिस्कस किया था। उस आर्टिकल में हमने ये डिस्कस किया था कि अभी लॉकडाउन की वजह से हमारे देश में इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पूरी तरह से ठप हो गई हैं और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को रिवाइव करने के लिए विभिन्न राज्य अपने अपने लेबर लॉज में बदलाव कर रहे हैं। जो रिस्ट्रिक्शंस होती हैं लेबर लॉज में, जैसे लेबर एक दिन में आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकते, उससे ज़्यादा काम करते हैं तो वो ओवर टाइम होगा। रिस्ट्रिक्शंस जैसे एक हफ्ते में मैक्सिमम कितने घंटे काम किया जा सकता है वर्कर्स के द्वारा, और अगर ओवर टाइम होता है तो वेजेस डबल देने पड़ेंगे। इस प्रकार के बहुत सारे प्रोविजंस हैं अलग-अलग लेबर लॉज में जिनको काफ़ी सारे स्टेट्स ने सस्पेंड कर दिया है। ये सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है जो वैसे आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। जैसे हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, पंजाब में क्या बदलाव हुआ है, गुजरात में क्या बदलाव हुआ है, हरियाणा, मध्य प्रदेश। बस एसेंस आप समझिए कि अलग-अलग राज्यों ने इकोनॉमिक एक्टिविटीज को रिवाइव करने के लिए लेबर लॉज को डाइल्यूट किया है। अब इसको देखो, दो एस्पेक्ट्स से क्रिटिसाइज किया जाता है। पहला है प्रोसीजरल एस्पेक्ट और दूसरा है क्वालिटेटिव एस्पेक्ट। प्रोसीजरल एस्पेक्ट्स की हम बात पहले करते हैं। देखो, लेबर जो है वो कॉन्करेंट लिस्ट में आता है, तो काफ़ी सारे स्टेट्स ने अपने अपने राज्य में लेबर लॉ को डाइल्यूट किया है, तो मतलब उन्होंने पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए एक्ट को ओवरकम किया है। लेकिन ऐसे, ऐसा करने से पहले तो आपको पता है प्रेसिडेंट की एसेंट लेना जरूरी है। क्वेश्चन उठता है, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट से कंसल्ट किया गया है विभिन्न राज्यों के द्वारा लेबर लॉज में बदलाव करने से पहले? ये देखने वाली बात है। दूसरा पॉइंट प्रोसीजरल एस्पेक्ट में काफी राज्यों ने ऑर्डिनेंस की सहायता से लेबर लॉज में बदलाव किया है। देखो, ऑर्डिनेंस की सहायता से इतने इंपॉर्टेंट कानूनों में बदलाव करना कहां तक जायज है, इस पर एक बड़ी डिबेट हो सकती है, क्योंकि ये कानून ऐसे कानून हैं जो बहुत सारे वर्कर्स के राइट को प्रभावित करते हैं। तो इन कानूनों में आप बदलाव करना चाहते हो, इससे पहले कम से कम एक बड़ी डिस्कशन होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए। सिंपली ऑर्डिनेंस की सहायता से इन कानूनों में बदलाव नहीं होना चाहिए। इसके बाद तीसरा पॉइंट है इमरजेंसी से संबंधित। देखो, काफी सारे लेबर लॉज ऐसे हैं जिनमें साफ तौर पर लिखा हुआ है कि इमरजेंसी की सिचुएशन में लेबर लॉज को की इंप्लीमेंटेशन को कुछ समय के लिए सस्पेंड किया जा सकता है।
बट महामारी तो है अभी, लेकिन क्या आप इसे वैसी इमरजेंसी कहोगे जैसा पार्लियामेंट ने इन्विजन किया था जब ये कानून बनाया गया था? सोचा तो देखो ये गया था हमारी पार्लियामेंट के द्वारा जब ये कानून बने थे कि कोई युद्ध हो जाता है इंडिया का दूसरे देश के साथ, इंटरनल सिक्योरिटी से संबंधित कोई गंभीर प्रॉब्लम आ जाती है, तब जाके उस सिचुएशन में इन लेबर लॉज की इंप्लीमेंटेशन को सस्पेंड किया जा सकता है। अभी महामारी तो है, लेकिन वैसी सिचुएशन नहीं है जैसी सोची गई थी कि कब इन लेबर लॉज को सस्पेंड किया जा सकता है। तो ये हमने बात की प्रोसीजरल एस्पेक्ट्स के हिसाब से किस प्रकार का क्रिटिसिज्म हो रहा है इन लेबर लॉज के डाइल्यूशन का। अब बात करते हैं क्वालिटेटिव एस्पेक्ट की। देखो, जब फंडामेंटल राइट्स को ड्राफ्ट कर लिया गया था तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर को बोला गया था, वो चेयरपर्सन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के, कि आप एक नोट तैयार कीजिए फंडामेंटल राइट्स के आइडिया के ऊपर। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अपनी राय रखी थी, ज्यादातर जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो ऐसे हैं इंडिविजुअल की फ्रीडम को सिक्योर करने के लिए स्टेट की पावर को लिमिट करते हैं, मतलब स्टेट की पावर पर रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं ताकि इंडिविजुअल्स अपने राइट्स को एक्सरसाइज कर सकें, प्रैक्टिस कर सकें। बट ये भी तो हो सकता है कि इंडिविजुअल्स को खतरा हो दूसरी प्राइवेट पार्टी से। प्राइवेट पार्टी कोई कंपनी हो सकती है, कोई दूसरा इंडिविजुअल हो सकता है, कोई दूसरा ग्रुप हो सकता है, मतलब हर एक वो एंटिटी या फिर पर्सन जो सरकार का पार्ट ना हो सीधा सीधा, तो उनसे भी तो खतरा हो सकता है इंडिविजुअल्स को। मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूं। अगर देखो दो पर्सन हैं ए और बी, ए पर्सन ने बी पर्सन को कैद करके रखा है अपने घर में, तो यहां पर खतरा किससे है? ए स्टेट तो नहीं है, ए भी एक प्राइवेट इंडिविजुअल है, बी भी प्राइवेट इंडिविजुअल है, लेकिन बी को ए ने कैद करके रखा है, उसका राइट टू लाइफ जो है वो प्रभावित हो रहा है। तो ये क्या है? इस केस में बी को खतरा स्टेट से नहीं है, बी को खतरा है प्राइवेट पार्टीज से। इस एस्पेक्ट पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। मतलब अगर हम ये कहते हैं कि इंडिविजुअल्स की फ्रीडम को सिर्फ खतरा है स्टेट से, तो ये तो देखो फ्रीडम की एक बहुत ही नैरो अंडरस्टैंडिंग होगी। इंडिविजुअल्स की फ्रीडम को खतरा है ना सिर्फ स्टेट से बल्कि दूसरे प्राइवेट पार्टीज से भी। इसलिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था, आप ये इंश्योर कीजिए कि प्राइवेट पर्सन्स भी जो पावरफुल हैं समाज में, पावरफुल देखो इकोनॉमिक हिसाब से हो सकते हैं, मतलब उनके पास ज़्यादा पैसा हो, ज़्यादा वेल्थ हो, सोशल हिसाब से हो सकते हैं। कास्टिज्म हमारे देश में उस समय काफ़ी ज़्यादा था, समाज में वो लोग जो सो कॉल्ड अपर कास्ट से आते हैं, तो ऐसे लोग लेस पावरफुल लोगों को एक्सप्लोइट कर सकते हैं, उनकी फ्रीडम को हार्म पहुंचा सकते हैं, तो आप इसे भी एलिमिनेट कीजिए।
इसके बाद देखो आर्टिकल में ये बोला जाता है, doctor B R Ambedkar rights of labour के लंबे समय से एडवोकेट थे। इवन 1931 की कराची डिक्लेरेशन में जो दूसरे सिविल राइट्स हैं, for example freedom of speech and expression, इन्हीं के बराबर लेबर राइट्स को रखा गया था। और हमारे प्रियम्बल में भी जब बात की जाती है पॉलिटिकल फ्रीडम की, उसके साथ साथ इकोनॉमिक फ्रीडम की भी बात की जाती है। जब संविधान हमारे देश का बना तो उसमें लेबर राइट्स का प्रोविजन किया गया है, लेबर्स को राइट्स दिए गए हैं अलग अलग सेक्शंस में। जैसे एक तो फंडामेंटल राइट है article 23 right against forced labour, और एक डीपीएसपी में भी है, बताइए कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल 43, जो कि वर्कर्स के राइट्स से संबंधित हैं। देखो आगे इसी बात को एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल के साथ समझाया जाता है। ए पर्सन है, ए पर्सन के कनपट्टी पर बंदूक रख दी जाती है कि भाई तुम काम करो अदरवाइज मैं गोली मार दूंगा। ये क्या है? ये एग्जाम्पल है forced labour का। डर दिखा के काम करवाया जा रहा है, जबरन काम करवाया जा रहा है। बट अब आप ध्यान से सुनिएगा, सिर्फ क्या यही एग्जाम्पल है forced labour का कि मारपीट की धमकी देके काम करवाना? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखो अगर हम कहते हैं कि सिर्फ यही एग्जाम्पल है forced labour का, तो मतलब हमारी अंडरस्टैंडिंग काफी ज्यादा नैरो है। जैसा हमने पहले डिस्कस किया, देखो ऐसा भी तो हो सकता है ना कि ए को बेचारे को बहुत ज्यादा पैसों की जरूरत है, कहीं और काम भी नहीं मिल रहा है, और मालिक जो है वो ए को मजबूर करता है कि मैं तो पचास रुपए दूंगा, एक दिन के काम करना है तो कर ले। तो ए को मजबूरी में काम करना पड़ रहा है क्योंकि कहीं और से काम मिल ही नहीं रहा है। तो ये क्या है? ये भी एक प्रकार का forced labour है, क्योंकि ए की इकोनॉमिक सिचुएशन का फायदा उठा के ए से काम करवाया जा रहा है। एक और चीज समझिए आप, ए जो है ऐसे रीजन से आता है जहां पे कास्टिज्म बहुत ज्यादा है, लोअर कास्ट अपर कास्ट ये सब चीजें बहुत चलती हैं। तो वहां पर सो कॉल्ड लोअर कास्ट के लोगों को कोई और काम मिलता नहीं है, मतलब लोगों ने इस प्रकार की धारणा बना रखी है, तो मजबूरी में ए पर्सन को कोई काम करना पड़ रहा है, जैसे मैनुअल स्क्वेंजिंग आप मान लीजिए, तो ये भी एक प्रकार का forced labour है। समझ गए? मतलब forced labour का जो कंसेप्ट है वो बहुत ब्रॉड है। आप वर्कर्स को फ्रीडम देना चाहते हो तो सिर्फ फिजिकल फ्रीडम की बात मत कीजिए, इकोनॉमिक फ्रीडम की भी बात कीजिए ताकि वर्कर अपनी मनपसंद का काम चुन सकें। सोशल फ्रीडम की भी आप बात कीजिए। इसी से संबंधित देखो सुप्रीम कोर्ट का एक केस आया था 1983 में, मतलब सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया था। उस समय ना उन्नीस सौ तिरासी में एशियाड गेम्स होने थे और इंफ्रास्ट्रक्चर बड़े स्केल पर डेवलप हो रहा था।
जब एक स्टेडियम बन रहा था तो वहाँ पे पाया गया कि कुछ मजदूरों से कॉन्ट्रैक्टर जो है बहुत ही खराब कंडीशन में काम करवा रहा है। तो काफ़ी कंट्रोवर्सी उस समय जनरेट हो गई थी, मामला पहुँचा था सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में ये जो केस पहुँचा था उसका नाम था P U D R versus Union of India. Contractor ने कहा था ये फोर्स्ड फ्रीडम नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि हम कनपट्टी पर बंदूक रख के काम करवा रहे हैं मजदूरों से, वो अपनी इच्छा से काम कर रहे हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस वर्डिक्ट में ये सिंपली साफ तौर पर कहा था कि भैया सिर्फ forced labour का मतलब ये नहीं है कि आप जबरन काम करवाते हो। अगर इकोनॉमिक सिचुएशन खराब है, आदमी बहुत ज़्यादा जरूरतमंद है, उसे मजबूरी में काम करना पड़ रहा है, उसके पास कोई चॉइस ही नहीं है और आप उसे कम वेतन दे रहे हो, तो ये भी एक एग्जाम्पल है forced labour का। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो फ्री मार्केट इकोनॉमी में ना ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाती है कि एक तरफ कैपिटलिस्ट लोग होते हैं, दूसरी तरफ लेबर क्लास के लोग होते हैं, और कैपिटलिस्ट क्लास के जो लोग होते हैं वो ज़्यादा पावरफुल होते हैं, उनके पास वेल्थ होती है, कानून को अपने हिसाब से वो बनवा सकते हैं, और दूसरी तरफ जो लेबर क्लास के लोग होते हैं उनके पास कम राइट्स होते हैं। लेकिन बैलेंस ऑफ पावर शिफ्ट करने के लिए बीच में, ताकि कैपिटलिस्ट क्लास के लोग लेबर क्लास को एक्सप्लोइट ना करें, लेबर राइट्स का कंसेप्ट आया कि मतलब कानून होगा तो कैपिटलिस्ट क्लास के लोग लेबर क्लास के लोगों को एक्सप्लोइट नहीं कर सकेंगे। हमारे देश में भी काफ़ी सारे कानून आए आज़ादी के बाद लेबर्स को राइट्स प्रोवाइड करने के लिए। अलग-अलग देशों में अलग-अलग कंसेप्ट आया। कुछ देश ऐसे हैं जहां पे कानून ऐसे हैं कि वर्कर्स को इवन मैनेजमेंट में सीट्स दी गई हैं ताकि फर्म चले, उसमें मजदूरों का भी से हो। हमारे देश में वर्क प्लेसेस के अलग-अलग एस्पेक्ट से जुड़े अलग-अलग लेबर कानून बने। जैसे कुछ कानून ऐसे हैं जो ये राइट प्रोवाइड करते हैं कि मजदूरों, सौ से ज़्यादा मजदूरों की फर्म या फिर कंपनी है तो उनको हटाया नहीं जा सकता एकदम से जब कि, जब तक कि लेबर डिपार्टमेंट का अप्रूवल ना मिल जाए। कुछ कानून ऐसे हैं जो बोलते हैं क्रच की फैसिलिटी होनी चाहिए, पीने की पानी की फैसिलिटी होनी चाहिए। कुछ कानून ऐसे हैं जो इस प्रकार का प्रोविजन करते हैं कि आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकते, कंपनसेशन की बात करते हैं कुछ लेबर कानून। मतलब वर्क प्लेसेस से जुड़े अलग-अलग एस्पेक्ट्स पर अलग-अलग लेबर कानून हमारे देश में आए। बट देखो दिक्कत ये है इनकी इंप्लीमेंटेशन हमारे देश में अच्छी नहीं है। आरोप ये लगता है कि लेबर ब्यूरोक्रेसी जो है, काफ़ी करप्शन होता है लेबर ब्यूरोक्रेसी में, इस वजह से इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन लेबर कानूनों का नहीं हो पाता। और इसके अलावा कंपनसेशन की भी बात आती है तो जुडिशरी एफिशिएंट नहीं है, जल्दी से लेबर को कंपनसेशन नहीं मिल पाती एक्सीडेंट होने की सूरत में।
इनफॉर्मल सेक्टर में तो मजदूरों को बहुत कम राइट मिलते हैं। हमारे देश में इवन ट्रेड यूनियंस भी इतनी इफेक्टिव नहीं हैं। जो फैक्ट्रीज और कंपनी के मालिक हैं वो ट्रेड यूनियंस के पदाधिकारियों को कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। इस वजह से जो ट्रेड यूनियन के लीडर्स हैं वो ज़्यादा आवाज़ उठाते नहीं हैं मजदूरों की। तो इन सब फ्रंट्स पर हमारे देश में लेबर लॉज का अच्छे से इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रहा है। अभी तो देखो सिचुएशन ऐसी है, कैजुअल लेबर और भी तेज़ी से बढ़ रही है। जैसे आप ओला उबर ड्राइवर की जॉब मान लीजिए, जोमेटो स्विगी के वर्कर्स मान लीजिए, ये क्या है? ये कैजुअल लेबर के एग्जाम्पल्स हैं। इनकी तादाद काफ़ी बढ़ रही है, तो बल्कि लेबर लॉज को स्ट्रिक्ट करने की आवश्यकता है ताकि इनको इनके राइट्स मिले जो मिलने चाहिए। बट हो उल्टा रहा है। अभी क्या हुआ है, जैसा शुरुआत में हमने डिस्कस किया, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को रिवाइव करने के लिए विभिन्न स्टेट्स ने लेबर लॉज को डाइल्यूट कर दिया है। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.